सूप्रभाद, आप सभी बच्चे कैसे हैं? अच्छे हैं ठीक है, मैं आप लोगों से आज कुछ प्रशन पूछूंगी उस प्रशनों का उत्तर जिस बच्चे को पता होगा, वो हाथ उठाकर उसका जवाब देंगे ठीक है? ठीक है पहला सवाल बिहार राज के मुख मंद्री कौन है? हाँ अजय, आप बताइए नितीश कुमार सही जवाब, बहुत अच्छा जवाब दिये दूसरा सवाल राजी सरकार के कितने अंग है? हाँ अलो, बताइए राजी सरकार के तीन अंग है मैं सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब तो बच्छो, आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? राज विथान सभा में विथायर का चुनाओं किस प्रकार होता है? ठीक है? ठीक है भारत के सभी राज में एक विथान सभा होता है और उस सभा के सदस्यों को विथायर MLA कहते हैं यह प्रतेक राज कई विथान सभा के छेतर में बटा हुआ है आए देखते हैं यह किस प्रकार चुने जाते हैं सबसे पहले उमिद्वार नामांकन भरने के बाद वो अपने पाठीयों के नेताओं के प्रचार के लिए जगा जगा पे कारिकरम करवाते हैं विथान सभा के छेतर के अंतरगत अपने कारिकरम को आयोचित कराते हैं ततेक राज में अपना एक विथान सभाव होता है और उस सभावा के सदस्यों का निथारन राज की जनसंख्या के आठार पे किया जाता है विधार विधान सभा के सदस 243 और जब भी जार्थन के सदस की एक्यासी है विधायक का निवाचन पयस्क मता अधिकार के आधार पे राज की जंसा के प्रत्य जंसे किया जाता है और यह हर साल नहीं होता है यह पांच साल पे एक बार इनका चुनाओ होता है तो सभी बच्चों को समझ में आ रहा है ना जी तो यह पांच सालों पे चुनाओ होता है और जब आप लोग में देखा होगा, जब चुनाओं का समय आता है, तो गाड़िये रचार पसार के लिए चलती हैं, लोग बोलते हैं, तीर को बोड़ दीजे, कुछ लोग कहते हैं, मेरी पार्टी को चिताईएगा, तो आप के हाँ बिजली विवस्था करवा देगे, कुछ कहते हैं, आप के हाँ का नाला साफ करवा देगे, तो कुछ कहते हैं कि लाइट, मैं आप के हाँ का बिजली ठीक करवा दूँगा, आप लोग ने सब के घर की तरफ लोग आते हैं ना ऐसे प्रचार करने बच्चों, जी, आप लोग ने देखा हैं ना, जी, ठीक है, बिहार विधान सभा के सदस की आयू कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए मैं इससे संबन्दित आप लोगों से कुछ प्रश्न पूछ रही हूँ विधान सभा के सदस कितने हैं? 243 सही जवाब दूसरा प्रश्न दूसरा प्रश्न है विहार विथान सभा के सदस की निवतम आयू कितनी होनी चाहिए दो 25 वर्ष तो बच्चों आज हम लोगे ने किस का अध्यन किया राज विथान सभा में विथाय करचुनाओ किस का कार होता है उसका अध्यन किया सभी बच्चों को समझ के आया ना जी तो मैं इससे कुछ सम्मंदित आपसे प्रश्ण पूछ रही हूँ राज विधान सभा में विधाये के चुनाओं की व्याख्या करेंगे ठीक है कौन बताएगा हाँ बताएगे मैम सबसे पहले उम्भीद्वार अपना नामांगन दाखिल करते हैं इसके बाद प्रचार प्रशार किया जाता है इसके बाद वयस्क लोग अपने मता अधिकार का प्रयोग करके वोट देते हैं जिससे तै होती है कि किसकी सरकार बनेगी सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब तो बच्चों दूसरा सवाल दूसरा सवाल है विधायक का चुनाव किस प्रकार होता है विधायक का चुनाव वेस्क लोग अपने मतादिकार का प्रयोग करके विधायक का चुनाव करते है जिल्कुल सही जवाब तो सभी बच्चे ग्रीकार के लिए त्यार हो जाए अपने बिहार के मुख मंतरी का चुनाव जिन तर चित्र अपने उत्तर पुस्तिका पर सभी बच्चे बना कर लाएंगे ठीक है सब को समझ में आ गया जी समझ में आया मैम ठीक है